एक सवाल, क्योंकि आखिरी दौर की ये बातचीत है, यूपी में इलेक्शन है, विपक्ष तो बहुत कुछ कह रहा है, लेकिन खासतौर पर कांग्रेस पार्टी योगी आदित्यनाथ को लेकर बहुत मुखर है। प्रियंका वाड्रा तो डेरा डाले हुए हैं, राहुल गांधी कहते हैं कि जो नफरत करे वो योगी कैसा, उन्होंने ट्वीट किया ये।
देखिए, राहुल जी को स्वयं पता नहीं होता है कि वो क्या बोलना चाहते हैं। उन्होंने जब केरल में गए थे तब उन्होंने उत्तर प्रदेश के बारे में भी कहा था। तनिक तो उनको कृतज्ञता का भाव उनके मन में होता है। जिस उत्तर प्रदेश ने उनकी तीन तीन पीढ़ी को सत्ता सत्ता के शीर्ष सिंहासन पर पहुंचाया है, उस उत्तर प्रदेश को इन्होंने कोसा है केरल में जाकर के। वहां पर उत्तर प्रदेश के एक नाग, प्रत्येक नागरिक को इन्होंने गाली दी है। उत्तर प्रदेश इसको कैसे विस्मृत कर सकता है? उत्तर प्रदेश का सौभाग्य है कि राम और कृष्ण यहां जन्म हुए, ये उनकी लीला भूमि भी है। और मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम और श्री कृष्ण के प्रति जिस प्रकार की टिप्पणी 2005 में सुप्रीम कोर्ट में अपने शपथ पत्र के माध्यम से कांग्रेस सरकार ने दिया था, क्या ये उत्तर प्रदेशवासी भूल जाएगा कांग्रेस के इस कृत्य को? जब ये देश से बाहर जाते हैं तब भारत की निंदा करते हैं, क्या इनके इस कृत्य को भूल पाएंगे? तो मेरे प्रति बोल रहा है तो कौन बुरी बात? जो राम और कृष्ण को नहीं छोड़ते हो योगी के खिलाफ बोलें तो उसमें कौन वो बुरी बात है जी। मैं उसको जानता हूं, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं तो विदाउट ब्रेन बोलते हैं, जो उनको लिख के दे दिया जाता है।
लेकिन अब तो बड़े एक्शन में है, उन्होंने मुख्यमंत्री बदल दिए, पंजाब के मुख्यमंत्री को बदल दिया है, उन्होंने नया मुख्यमंत्री ले आए हैं, अब वो डिसाइसिव हो रहे हैं राहुल जी।
हो तो वही कह रहे हैं ना, तो इसीलिए तो वहां पे तय नहीं हो पा रहा है कि आगे कैसे चलना है। वो बेचारे भागे भागे फिर रहे हैं, भागे भागे फिर रहे हैं, पंजाब में उनके लिए ठिकाना नहीं मिल पा रहा है।
मैं
हम लोग तो चाहेंगे कि ये लोग इसी प्रकार की से डायनेमिक बने जिससे कम से कम पंजाब के अंदर कांग्रेस जिस रसातल की तरफ जा रही थी उसको रसातल में ले जाने के लिए किसी अन्य दल की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, दोनों भाई बहन पर्याप्त हैं उसके लिए।
अच्छा, एक सवाल मैं पूछना चाहता हूँ, पंजाब के मुख्यमंत्री से तो आपकी कई बार कई कभी कभार मुलाकात हुई होगी, कैसे व्यक्ति लगते हैं आपको, पुराने पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह?
देखिए, कैप्टन अमरिंदर सिंह एक जनाधार वाले नेता थे, साफ गोई वाले नेता थे, और मुझे लगता है कि भारत की सुरक्षा के लिए पूरी तरह संवेदनशील व्यक्ति थे, इसमें कोई संदेह नहीं।
जी जी,
आप याद करिए कि एक सीमावर्ती राज्य के बारे में कांग्रेस ने जो ये निर्णय लिया है, देखिए किसी भी पार्टी को निर्णय लेने का अधिकार है, लेकिन जिस संवेदनहीनता के साथ और जिस प्रकार के तत्वों के कहने पर, खासतौर पर जो लोग वहां के पाकिस्तान के सेनाध्यक्ष के साथ कलबैया करते हैं, उनके कहने पर आप चीफ मिनिस्टर को डिस्टर्ब करेंगे, ये बहुत ही यानी खतरनाक प्रवृत्ति है जी। इसके बारे में सोचना चाहिए वहां की क्या स्थिति।
सिद्धू जी तो आपके मित्र रहे होंगे जब वो अमृतसर से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे बीजेपी के, आप गोरखपुर से थे।
देखिए, संसद संसद में संसद में वह मित्रता अलग है, लेकिन हमारी मित्रता हमारी राष्ट्र की सुरक्षा में जो है कहीं आड़े आती है तो हम मित्रता को दरकिनार करके पहले हम देश की सुरक्षा को देखेंगे।
जी।
देश का जो दुश्मन है वो हमारा भी दुश्मन है, वो हमारा मित्र नहीं हो सकता है। जो हमारे निर्दोष सैनिकों पर हमला करे, भारत की सीमा में घुसपैठ करवाए, वो देश का मित्र कैसे? वो देश का दुश्मन है। और जो देश का दुश्मन वो हमारा दुश्मन, जो देश का मित्र वो हमारा मित्र, और हम इससे कभी अपने आप को अलग नहीं कर सकते।
तो मतलब कैप मतलब जो कैप्टन अमरिंदर सिंह ने बोला उन बातों को सीरियसली लेना होगा जो खासतौर पर उन्होंने बोला।
ये सच्चाई है, स्थापित सत्य है।
मैं आगे बढ़ता हूं। अखिलेश यादव जी 12 तारीख से अपनी जन यात्रा को शुरू कर रहे हैं। शिवपाल यादव भी उनसे समझौता करना चाहते थे, उन्होंने 11 तारीख तक की डेडलाइन दी है। कैसे देखते हैं आप, चाचा भतीजा तो साथ में नहीं आते हुए दिख रहे अभी तो?
देखिए, ये उस राजनीतिक दल का अपना घर की समस्या है। शिवपाल जी वरिष्ठ नेता हैं और मुझे लगता है कि अभी तो मैं देख रहा था लखीमपुर खीरी के मामले में, मुझे लगता है कि सपा से बड़ा डेलीगेशन शिवपाल जी का था, जो मुझे बताए।
जी, हजार लोगों के करीब थे उधर उनके साथ।
हाँ, मुझे लगता है कि नहीं, पाँच छः हज़ार लोग रहे होंगे। पाँच छः हज़ार लोगों के साथ सपा के उसमें तीन सौ चार सौ लोग थे, उनके साथ पाँच हज़ार छः हज़ार लोग थे।
जी जी
तो जनाधार बताता है कि भाई किसके साथ कितने लोग हैं। तो इतना बड़ा नेता, एक लंबा अनुभव उनके साथ है, और ठीक है उनकी अपनी व्यक्तिगत परेशानी हो सकती है, व्यक्तिगत छवि हो सकती है, लेकिन सपा के लिए उनका कंट्रीब्यूशन को नकारा नहीं जा सकता है। और उनको जिस तरीके से उन्होंने दरकिनार किया है, जिस तरीके से उनको जो है अपमानित किया है, जो नेताजी के साथ में, मुलायम सिंह जी के साथ में कदम से कदम चला करके सम विषम परिस्थितियों में काम किए हों, उनको जिस तरीके से इन्होंने आज वहाँ से अपमानित करके बाहर का रास्ता दिखाया है, वो बहुत ही दर्दनाक है। और मुझे लगता है कि वो उन राजनीतिक दल का मामला है, वो किसके साथ समझौता करें ना करें, उनको लें ना लें, उनका अपना मामला है।
जी।
लेकिन कम से कम नेता के नाते नहीं, चाचा के नाते कम से कम उनको सम्मान तो देते। लेकिन वो चमचा
आप अनुरोध कर रहे हैं अखिलेश जी से कि उनको सम्मान दे दे।
नहीं, हम हम कैसे बोल सकते हैं?
जी।
लेकिन एक सामान्य संस्कार होता है कि भाई अपने से बड़ों का सम्मान करो भाई। अब मैसेज पब्लिक में क्या है कि देखिए, अखिलेश जी ने पिता को भी पहले इसी ढंग से जो है पिता के साथ व्यवहार किया, आज चाचा के साथ भी यही व्यवहार उन्होंने कर दिया है। अब जो अपने परिवार के बड़े बुजुर्गों का सम्मान न कर पा रहा हो, क्या उम्मीद कर सकते हैं आप उनसे कि वह अपने पार्टी के अन्य लोगों के साथ और फिर प्रदेश की 25 करोड़ जनता के साथ कैसा व्यवहार उनका होगा, ये तो हर व्यक्ति जानता है।
यो, योगी जी, एक मिथक।